जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel pramod sir Varanasi में। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं UP POLICE का पेपर नज़दीक आ रहा है और आपके लिए यहाँ पर करंट अफेयर जनवरी से लेकर दिसंबर तक यहाँ पर इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो इसका पार्ट नंबर थ्री है। अगर आपने part number first and second नहीं देखा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया गया है, आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। और एक एक क्वेश्चन रट लीजिएगा, विश्वास है आपको इसमें से जरूर क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दें, अगर आप वीपीओ की तैयारी कर रहे हैं तो वीपीओ के लिए चक्षु पब्लिकेशन द्वारा एक सबसे बेस्ट प्रैक्टिस सेट निकाला गया है, तो यह आप प्रैक्टिस सेट परचेज कर लीजिए। और यहाँ पर देखिए हर सेगमेंट से प्रश्न यहाँ पर बनाए गए हैं, 25 प्रैक्टिस सेट यहाँ पर दिए गए हैं। और नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन, तो 2450 प्लस क्वेश्चन यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। और एक बार यहाँ पर आपको दिखा दे रहे हैं इसका डेमो। अब देखिए क्वेश्चन का लेवल कितना बेस्ट दिया है, तो आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया गया है, या ऑफलाइन आप भी इसको परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो आज का पहला प्रश्न है यूपी स्पेशल का कि तेरहवां भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2023 किसको दिया गया? तो तेरहवां भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2023 योगी आदित्यनाथ को दिया गया। और किसके द्वारा दिया गया? तो बुद्धांजलि रिसर्च फाउंडेशन के द्वारा दिया गया। महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन है कि 25 दिसंबर 2023 को यूपी की पहली इंट्रा डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सेवा का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो यह योगी आदित्यनाथ के द्वारा किया गया। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा 25 दिसंबर 2023 को यूपी की पहली इंट्रा डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सेवा की शुरुआत की गई। इसी सीरीज में चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन है कि आईडीएच यानी इंट्रा डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सेवा आगरा के बटेश्वर से मथुरा के गोवर्धन के बीच शुरू की गई। तो यहां से क्वेश्चन बनेगा कि इंट्रा डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सेवा किन दो शहरों के बीच शुरू की गई? तो आगरा और मथुरा के बीच शुरू की गई। अगर उसके अंदर भी पहुंचे तो बटेश्वर और गोवर्धन के बीच, क्योंकि आगरा के आ, बटेश्वर कहाँ है? आगरा में है। गोवर्धन कहाँ है? मथुरा में है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है कि देश का पहला एआई सिटी बनने वाला यूपी का पहला शहर, तो यह लखनऊ में बन रहा है। तो उत्तर प्रदेश का पहला शहर आपका लखनऊ बन गया है, जो कि वहां पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के रूप में विकसित किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, बीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेला 2023 का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो लखनऊ में किया गया। और इसकी थीम की बात करें तो थीम का नाम है ज्ञान कुंभ। क्या है? ज्ञान कुंभ। अगला प्रश्न है कि जल संरक्षण के लिए भारत का पहला अमृत सरोवर बना है। तो जल संरक्षण के लिए भारत का पहला अमृत सरोवर कहाँ बना है? रामपुर यूपी में बना है। अगर उसके अंदर पूछे तो पटवई में। कहाँ पर? पटवई में।
चलिए अगला प्रश्न है कि फसलों का, फसलों को आवारा जानवरों से बचाने के लिए यूपी गवर्नमेंट ने मुख्यमंत्री खेत सुरक्षा योजना शुरू की है। तो जानवरों से बचाने के लिए जो फसल फसल होती है, फसल को आवारा जानवरों से बचाने के लिए किस योजना की शुरुआत की गई है उत्तर प्रदेश में? तो मुख्यमंत्री खेत सुरक्षा योजना की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट वन है कि हाल ही में यूपी के अमरोहा जिले में बनने वाले अमरोहा ढोलक को जीआई टैग दिया गया है। तो किसे दिया गया है? जीआई टैग किसे दिया गया है? अमरोहा ढोलक को जीआई टैग दिया गया है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट वन है कि भारत का पहला वैदिक थीम पार्क का उद्घाटन यूपी के नोएडा में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? यूपी के नोएडा में वैदिक थीम पार्क का उद्घाटन किया गया है और इसका नाम क्या है? वैदिक वन पार्क है। क्या नाम है? वैदिक वन पार्क है। नेक्स्ट वन है कि शासन के मूल्यांकन के लिए सीएम योगी आदित्यनाथ ने सीएम कमांड सेंटर लॉन्च किया है। कहां पर लॉन्च किए हैं? तो लखनऊ में। सीएम कमांड सेंटर कहां पर लॉन्च किया गया है? लखनऊ में लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट वन है कि देश का पहला अर्बन ट्रांसपोर्ट रोपवे का निर्माण कहां पर किया हुआ है? तो यह वाराणसी में किया जा रहा है। देश का पहला अर्बन ट्रांसपोर्ट रोपवे का निर्माण वाराणसी में हुआ है। नरेंद्र मोदी के द्वारा इसका शिलान्यास किया गया है। ठीक है, किसके द्वारा शिलान्यास? तो नरेंद्र मोदी के द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि बजट 2023-24 में यूपी गवर्नमेंट ने 6.90 लाख करोड़ रुपए खर्च का लक्ष्य रखा है और 2023-24 का बजट किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? सुरेश खन्ना के द्वारा, जो यूपी के वित्त मंत्री हैं। ठीक है, यूपी के फाइनेंस मिनिस्टर हैं। अगला क्वेश्चन है कि गणतंत्र दिवस 2023 के सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार उत्तराखंड ने जीता है। वहीं बात करें उत्तर प्रदेश, तो उत्तर प्रदेश तीसरे स्थान पर रहा। तो गणतंत्र दिवस 2023 में सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार उत्तराखंड ने जीता। वहीं यूपी का स्थान याद रखिएगा, यूपी का स्थान तीसरा है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूपी का पेपर है पर्सनली। नेक्स्ट वन है कि महाराष्ट्र सरकार ने छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती पर समारोह कहाँ आयोजित किया? तो यह आगरा किले में। देखिए यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि महाराष्ट्र सरकार ने किया है ना, तो महाराष्ट्र सरकार ने छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती पर समारोह कहाँ आयोजित किया? तो आगरा किले में किया। इसके वजह से यह इंपॉर्टेंट, डबल स्टार में इसको शामिल करिए। नेक्स्ट वन है कि छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती कब मनाएगी? तो कब मनाई जाएगी? तो उन्नीस फरवरी को। ठीक है, आगे अगर बात करें तो उन्नीस फरवरी को मनाई जाएगी। तो यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है कि यूपी गवर्नमेंट ने 2030 तक सभी सरकारी वाहनों को इलेक्ट्रिक व्हीकल में बदलने का लक्ष्य रखा है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन यह अभी हाल ही में एक रिसेंटली में पेपर हुआ था, उसमें पूछा गया था कि हाल ही में किस गवर्नमेंट ने 2030 तक सरकारी वाहनों को ईवी में बदलने का लक्ष्य रखा है? तो यह यूपी गवर्नमेंट ने रखा है।
नेक्स्ट वन है कि दुनिया का पहला जटायु संरक्षण प्रजनन केंद्र कहाँ पर खोला जा रहा है? यह गोरखपुर में बनाया गया है, हालांकि बन गया है यह। तो दुनिया का पहला जटायु संरक्षण या प्रजनन केंद्र यूपी के गोरखपुर में बनाया गया है। नेक्स्ट वन है कि वंचित वर्गों की बेटियों को सक्षम और आत्मनिर्भर बनाने के लिए यूपी गवर्नमेंट ने समग्र शिक्षा अभियान शुरू किया है। तो वंचित वर्ग की बेटियों को सक्षम और आत्मनिर्भर बनाने के लिए यूपी गवर्नमेंट ने कौन सी योजना शुरू की है, कौन सा अभियान शुरू किया? समग्र शिक्षा अभियान शुरू किया है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में पेटीएम के नए प्रेसिडेंट भावेश गुप्ता बने हैं और पेटीएम का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो यह नोएडा में है। कहाँ पे है? नोएडा में है। तो नोएडा का फुल फॉर्म क्या है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, नोएडा का फुल फॉर्म क्या है। फ्रेंड्स एक एक क्वेश्चन रट लीजिएगा, आपका यहाँ से जो UP POLICE का पेपर होने वाला है ये प्रमोद सर का वादा है, आपको यहाँ से क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है। एक एक क्वेश्चन रट लीजिएगा। बात करें पेटीएम की, तो पेटीएम की स्थापना 2010 में हुई, हेडक्वार्टर आपका नोएडा में है और इसके प्रेसिडेंट बनाए गए हैं भावेश गुप्ता और संस्थापक कौन है? विजय शेखर शर्मा है। नेक्स्ट वन है कि भारत की पहली पॉड टैक्सी कहाँ पर चलाई गई है? तो भारत की पहली पॉड टैक्सी यूपी में चलाई गई है, ठीक है, ग्रेटर नोएडा में, यूपी के ग्रेटर नोएडा में। अगला क्वेश्चन है कि किसानों के लिए किसान मित्र एआई ऐप शुरू किया गया है, किसके द्वारा? उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। तो किसानों के लिए किसान मित्र ऐप किस सरकार ने शुरू की है? तो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने शुरू की है। अगला क्वेश्चन है, मेगा वृक्षारोपण अभियान शुरू किया गया है, तो मेगा वृक्षारोपण अभियान उत्तर प्रदेश में शुरू किया गया है। नेक्स्ट वन है कि नीति आयोग की रिपोर्ट राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी इंडेक्स के अनुसार यूपी के सबसे अधिक लोग गरीबी से बाहर निकले हैं। तो सबसे अधिक गरीबी से बाहर किस राज्य के लोग निकले हैं? तो उत्तर प्रदेश के। अगला क्वेश्चन है कि स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में यूपी का आगरा शहर, देखिए स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 में यूपी का आगरा शहर दूसरे स्थान पर रहा, यूपी का आगरा शहर दूसरे स्थान पर रहा। अगला क्वेश्चन है, चौधरी चरण सिंह की जयंती के अवसर पर इक्यावन फीट की प्रतिमा का अनावरण यूपी के मुरादाबाद में किया गया। यह क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चौधरी चरण सिंह की जयंती के अवसर पर कितनी फीट की प्रतिमा, तो ये याद रखिएगा इक्यावन फीट, इक्यावन फीट प्रतिमा का अनावरण यूपी के मुरादाबाद में किया गया। याद रखिएगा चौधरी चरण सिंह की जयंती के अवसर पर इक्यावन फीट प्रतिमा का अनावरण यूपी के मुरादाबाद में किया गया। नेक्स्ट वन है कि कैंसर के मामले में यूपी टॉप पर है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा कि कैंसर के मामले में भारत के किस राज्य का स्थान पहले स्थान पर है, तो कैंसर के मामले में टॉप पर है आपका यूपी है।
अगला है और लास्ट क्वेश्चन है आज का कि रानीपुर टाइगर रिजर्व यानी भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व है, यूपी के चित्रकूट जिले में बनाया गया है। तो रानीपुर टाइगर रिजर्व भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व है और यूपी के चित्रकूट जिले में है। और रानीपुर टाइगर रिजर्व यूपी का चौथा टाइगर रिजर्व है। क्या है? यूपी का चौथा टाइगर रिजर्व है। इसके पहले तीन टाइगर रिजर्व थे, ये चौथा टाइगर आपका रानीपुर टाइगर रिजर्व बनाया गया है। और बात करें भारत का तो भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व है। तो आज के वीडियो में हमने 27 क्वेश्चन कवर किया और इसके पहले वाले वीडियो में हमने लगभग 50 क्वेश्चन कवर किया था। और आपने अगर उसका वीडियो नहीं देखा तो आप प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं, UP CURRENT AFFAIRS के नाम से वीडियो है, ठीक है। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसे लगी, अगर इस पर आपको लोगों का रिस्पांस अच्छा रहेगा तो आगे हम इसके साथ जो है इसका मैराथन वीडियो लेकर आएंगे जिसमें 100 प्लस क्वेश्चन रहने वाले हैं, ठीक है। तो यह रहा आज UP POLICE के लिए यह करंट अफेयर और इसका नेक्स्ट वीडियो आपको बहुत जल्द ही देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसे लगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं चैनल के साथ जरूर जुड़ें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।